भाइयों, आज की इस वीडियो में आपसे बात करेंगे सरसों की एक बहुत शानदार वैरायटी के बारे में, जिसका नाम है एडवांटा 414। ये वैरायटी किसान भाइयों अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटी है। इसके बारे में जानेंगे कितनी पैदावार है, कितनी तेल की मात्रा है, बुआई कैसे करनी चाहिए, कब अधिक पैदावार मिलती है। सबसे पहले किसान भाइयों बात करेंगे सरसों की एडवांटा 414। ये वैरायटी सरसों की बहुत ही अच्छी वैरायटी है। यह किस्म सरसों के पौधे का जो तना हमारा होता है काफ़ी मजबूत होता है, जिससे आंधी बारिश में सरसों गिरती भी नहीं है, जिससे अच्छी पैदावार भी होती है। फसल जल्दी पककर तैयार हो जाती है। तेल की मात्रा की बात करें तो 41 से 42 परसेंट तेल की मात्रा भी होती है। खास बात किसान भाइयों यह इस किस्म में होती है कि ये पाले जो कोहरे होते हैं इसके प्रति बहुत काफ़ी सहनशील होती है, जिससे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है और पैदावार भी ज़्यादा होती है। इस किस्म से 11 से 13 कुंटल प्रति एकड़ आप उत्पादन आसानी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं बुआई के लिए बीज की मात्रा कितनी लेना है। अगर एडवांटा 414 वैरायटी की बुआई कर रहे हैं तो इसके लिए आपको जो बीज की मात्रा है 900 ग्राम से लेकर के 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बुआई की आवश्यकता किसान भाइयों होती है। सरसों की बुआई का तरीका किसान भाइयों क्या है? तरीके में किसान भाइयों बात करेंगे, अगर जो उचित समय हमारा जो अगेती समय का होता है 15 सितंबर से लेकर 15 अक्टूबर तक अगर बुआई कर देते हैं तो बम्फर से बम्फर उत्पादन भी मिलती है। वैसे तो सितंबर माह से 15 सितंबर से बुआई का काम शुरू हो जाता है, हालांकि इसकी बुआई लेट भी थोड़ा कर सकते हैं, तब भी आपको बुआई अच्छी मिल जाती है। अगर छिड़काव बीज से बुआई करते हैं तब भी अच्छी मिलती है, अगर या सीटर ड्रिल बीज से आप बुआई करते हैं तो और अच्छी पैदावार किसान भाइयों मिलती है। सरसों की बीजों की बुआई वैसे हमेशा सीटर बीज से ही बुआई करनी चाहिए, जिससे कतार की जो दूरी होती है उसकी तेईस सेंटीमीटर और पौधे के पौधे की दूरी 10 से 12 सेंटीमीटर रखनी चाहिए, जिससे अच्छी पैदावार होती है। वहाँ पर पौधा सुडौल मजबूत, तना मजबूत निकलता है और अच्छे से विकास भी करता है। वहीं अगर छिड़काव बीज से अगर बुआई करते हैं आप तो उसी हिसाब से आपको छिड़काव बीज से भी बुआई करनी चाहिए। ज़्यादा पौधा आपको घना नहीं होना चाहिए, मतलब दूरी काफ़ी दूरी होनी चाहिए, तभी अच्छा पौधा हमारा तगड़ा होगा, मजबूत होगा और अच्छी पैदावार किसान भाइयों मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं इसमें कितनी सिंचाई की आवश्यकता होती है। अगर सिंचाई की बात करें तो इस फसल में दो से तीन सिंचाई की आवश्यकता होती है, क्योंकि एक बारिश तो किसान भाइयों हो ही जाती है और जब एक महीने की फसल होती है या डेढ़ महीने की हो जाती है तब तक एक बारिश हो जाती है, तो मान के चलिए एक या दो सिंचाई की आवश्यकता होती है। वैसे तो अगर खेत बलुई मिट्टी है या काली मिट्टी है, उसी हिसाब से डिपेंड होता है। अगर ज़्यादा बलुई मिट्टी है तो दो से तीन सिंचाई की आवश्यकता होती है। अगर बढ़िया उपजाऊ मिट्टी है तो एक ही सिंचाई की आवश्यकता होती है। किसान भाइयों, बात करेंगे पहले खाद में। पहले खाद में जब आप बुआई कर रहे होते हैं, उस समय आप बिजाई करते समय किसान भाइयों ज़्यादातर आप SSP single super phosphate खाद का ही प्रयोग करें, क्योंकि इसमें सल्फ़र की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है और सरसों एक तिलहनी फ़सल है, तेल वर्गीय फ़सल है, इस वजह से इसमें सल्फ़र की ज़्यादा आवश्यकता होती है। सल्फ़र डालने से जो दाना हमारा है सुडौल बनता है, मज़बूत बनता है और जब दाना हमारा मज़बूत बनेगा तो तेल ज़्यादा किसान भाइयों निकलेगा और हमारा दाना भी वज़नदार बनेगा, जिससे आपको यहाँ पर सल्फ़र की सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको प्रयोग करना चाहिए। बुआई करते समय सल्फ़र का ही प्रयोग कीजिए और पोटास किसान भाइयों आपको यहाँ पर डाल देनी चाहिए। बात करेंगे जब आपकी फ़सल एक महीने के आसपास हो जाती है, वैसे तो 30 से 35 दिन पर पहली सिंचाई होती है। पहली सिंचाई पर किसान भाइयों आप यूरिया 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको यहाँ पर डाल देनी चाहिए, क्योंकि नाइट्रोजन की भी वहाँ पर पूर्ति किसान भाइयों करना चाहिए। इससे फसल हमारी अच्छी बढ़वार करती है, अच्छा विकास करती है और उसमें शाखाएँ भी ज़्यादा निकलती हैं। तो ये रही छोटी सी जानकारी। अगर इस बीच से आप सरसों की एडवांटा 414 वैरायटी अगर बुआई कर रहे हैं, अगर इस तरीके से अगर बुआई कर देते हैं तो अच्छा उत्पादन किसान भाइयों आपको मिलने वाला है। तो किसी प्रकार का सवाल हो, सुझाव हो, नीचे कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं, रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार।